नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Gupta dot com kitchen में। और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ गेहूँ के आटे का नूडल्स बनाने का एकदम आसान तरीका। इस नूडल्स को हम बनाएंगे बिना किसी मशीन के, जो कि बहुत ही आसान तरीके से बन करके तैयार हो जाता है। और इसे बनाने के लिए ना तो हमें आटा गूंथने की ज़रूरत पड़ेगी। तो चलिए फिर शुरू करते हैं इसको बनाना। और दोस्तों, उससे पहले आपसे मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर मेरी रेसिपी आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। तो नूडल्स बनाने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना होगा कि एक गाढ़ा सा बैटर बना के तैयार करना होगा। तो उसके लिए यहाँ पर मैंने थोड़ा सा गेहूं का आटा ले लिया है और इसमें बहुत थोड़ा सा हम नमक डालेंगे, दो चुटकी के जितना। अब एक चम्मच भर के तेल डाल देंगे ताकि हमारा जो नूडल्स है एकदम अंदर से सॉफ्ट और मॉइस्ट बने। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करते हुए पानी डाल के इसका एक गाढ़ा सा हम बैटर बना करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने एकदम स्मूथ सा बैटर बना करके तैयार कर लिया है, इसमें गुठलियाँ बिल्कुल भी नहीं है। तो इसी तरीके का हमें बैटर बना करके तैयार कर लेना होगा। तो ये थोड़ा सा गाढ़ा है। अब यहाँ पर मैंने एक दूध का पैकेट ले लिया है, तो आप इसकी जगह पर कोई भी हार्ड सा पैकेट ले सकते हैं। तो अभी पैकेट को हम एक गिलास में रख लेते हैं और दूध के पैकेट का जो मुंह है वो थोड़ा सा मैंने उसको चौड़ाई में करके काट लिया है। अभी बैटर को हम डाल देते हैं इसी पैकेट में और इसे इस तरह से ऊपर उठाएंगे और इसे खूब अच्छे से हम बांध देंगे। तो आप किसी रस्सी से भी बांध सकते हैं या फिर इस तरह से मेरी तरह से आप यहाँ पर गार्डर भी लगा सकते हैं। तो आप इसको टाइटली खूब अच्छे से बांध लीजिएगा ताकि बैटर जो है ऊपर से गिरे नहीं। अभी एक कॉर्नर में इसके हम कट्स लगाएंगे, तो कैंची की सहायता से इसमें हम पतला करके ही कट्स लगाएंगे, मोटा नहीं। अगर मोटा लगाएंगे तो हमारा जो नूडल्स है थोड़ा सा मोटा-मोटा बनेगा। अब एक तवा या फिर पैन ले लीजिएगा और उसको गर्म कर लेते हैं। उसके बाद में इसमें हम बहुत थोड़ा सा तेल डालेंगे, दो से तीन बूंद के जितना। और फिर तेल को हम एक टिश्यू पेपर या फिर सूती कपड़े से इसको इस तरह से पोंछ देंगे ताकि हमारा जो पैन है वो खूब अच्छे से चिकना हो जाए। उसके बाद में इसमें इस तरह से घुमाते हुए बैटर का हम नूडल्स बना लेंगे। तो आपके तवे और पैन में जितना आ जाए आसानी से उतना आप इसको बना लीजिएगा। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और कुछ ही सेकेंड में आप देखेंगे कि जो हमारा नूडल्स है ऊपर से एकदम से ड्राई हो जाएगा और खूब अच्छे से पक करके तैयार हो जाएगा।
तो देखिए नूडल्स ऊपर से एकदम अच्छे से सूख गया है और ये नीचे से पक गया है। तब इसको हम इस तरह से कलची की सहायता से निकाल लेते हैं तवे के ऊपर से। और ये हमारा नूडल्स बन करके तैयार हो चुका है। और ये देखिए बहुत आसानी से बन करके तैयार हुआ है नूडल्स। तो अभी चलिए इसको हम बाहर निकाल लेते हैं और बाकी के सारे नूडल्स को हम एक ही तरह से बना करके तैयार कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों, सारे ही नूडल्स को मैंने बना करके तैयार कर लिया है और ये देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं। और ये जो हमारा नूडल्स है एकदम लंबा लंबा करके बना हुआ है, बिना किसी मशीन और सांचे के, और ना ही हमें आटा गूँथने की ज़रूरत पड़ी। तो बहुत आसान तरीका है, बहुत आसान तरीके से आप इस तरह से नूडल्स घर पर ही बना करके तैयार कर सकते हैं। अब उसी पैन को मैंने ले लिया है, एक चम्मच से भी थोड़ा सा कम यहाँ पर मैंने सरसों का तेल डाला है। तो आप सरसों के तेल की जगह पर कोई सा भी तेल डाल सकते हैं, जो भी तेल आप खाते हो। तो जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा, इसमें हम थोड़ा सा कद्दूकस किया हुआ अदरक और लहसुन डाल देंगे और इसे हल्का सा पका लेंगे ताकि इसका जो कच्चा फ्लेवर है वो ख़त्म हो जाए। अब इसमें हम कुछ सब्जियाँ डाल देते हैं। तो यहाँ पर मैंने गाजर, शिमला मिर्च और टमाटर ले लिया है, जिसको कि पतला पतला और लंबाई में काट लिया है। अब इसी के साथ इसमें हम प्याज डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक छोटे साइज़ के प्याज को भी इस तरह से लंबाई में और पतला करके काट लिया है, उसको भी डाल देते हैं। और इन सभी सब्जियों को हम बस हल्का सा पकाएंगे, मतलब कि इसको बस सौते करेंगे, गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे। तो सब्जियों को बहुत ज़्यादा देर तक पकाने की ज़रूरत नहीं है, बस कुछ देर ही इसको हम पकाएंगे। तो ये देखिए सारे सब्जियों को मैंने सौते कर लिया है और ये हल्का सा सॉफ्ट भी हो गया है। तब इसमें हम एक चम्मच भर के वाइट सॉस डाल देंगे, मतलब कि विनेगर डाल देंगे, आधा चम्मच सोया सॉस डालेंगे और एक चम्मच भर के इसमें हम केचप डाल देते हैं। मिला लेते हैं सभी सॉसेस को सब्जियों के साथ में। और थोड़ा सा इसमें हम मैगी मसाला डाल देंगे या फिर जिस भी मसाले का फ्लेवर आपको पसंद है वो यहाँ पर आप डाल सकते हैं। आधा चम्मच से थोड़ा सा कम मैंने डाला है काली मिर्ची का पाउडर। अभी नूडल्स को डाल देते हैं। गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पर इन सभी सब्जियों के साथ में नूडल्स को मिला लेते हैं। एक हरी मिर्ची को भी काट के डाल दिया है। थोड़ा सा नमक डालेंगे या फिर टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिएगा। मिक्स कर लेते हैं नमक और मिर्ची को खूब अच्छे से नूडल्स में। और ये हमारा झटपट से एकदम हेल्दी और टेस्टी तरीके से नूडल्स बन करके तैयार हो चुका है। तो चलिए इसको अभी हम सर्व कर लेते हैं। तो लीजिए दोस्तों, बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नूडल्स बन करके तैयार हो चुका है। तो आप इसे एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और रेसिपी पसंद आने पर वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.